नमस्कार दोस्तों, CTET paper two social science के लिए एक ऐसा मोस्ट इम्पोर्टेंट टॉपिक लेकर आया हूं जिसका नाम है कृषि। इस टॉपिक से एग्जाम में अब तक 50 क्वेश्चन पूछे जाने का रिकॉर्ड दर्ज हो चुका है, इसलिए आज की यह वीडियो आप लोगों के लिए महत्वपूर्ण रहने वाली है। NCERT एट्थ क्लास की ज्योग्राफी का यह टॉपिक रहने वाला है। सबसे पहले आप लोगों को इस टॉपिक से पूछे गए सारे के सारे क्वेश्चन दिखा देता हूं। इन सभी क्वेश्चन को मैं आपको बीच-बीच में कराऊंगा, आपको ये भी बताऊंगा यह क्वेश्चन किस लाइन से उठाकर पूछा गया है, और अंत में सारे के सारे क्वेश्चन एक बार मैं पुनः आपको करा दूंगा। पहला क्वेश्चन कुछ इस प्रकार से है, कौन सा युग्म सही सुमेलित है? यहाँ पर आपको बताना है कॉफी चाय से संबंधित। ये सारा कंटेंट जो है कॉफी हो, चाय हो, गेहूं, चावल, मक्का, सभी टॉपिक आज आपको यहाँ पर करवाने वाला हूँ। अगला प्रश्न कुछ इस प्रकार से, स्थानांतरण कृषि को मिल्पा के रूप में जाना जाता है। इस टॉपिक में स्थानांतरण कृषि के बारे में भी अध्ययन करेंगे, जो कि हर वर्ष एग्जाम में यहीं से डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। मिल्पा रोका किसके विभिन्न नाम है, ये भी क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जा चुका है। आगे यहाँ पर क्वेश्चन क्या है, द्राक्षा कृषि यानी कि वीटी कल्चर क्या होती है? ये दरअसल अंगूर की खेती को बोलते हैं। ये सारा कंटेंट मैं आपको एकमात्र वीडियो में बता दूंगा। विभिन्न प्रकार की कृषि के बारे में यहाँ पर अध्ययन किया जाएगा। वीडियो बहुत ही छोटी रहने वाली है क्योंकि आपको सारा कंटेंट यहाँ पर मिलने वाला है। विशेष रूप से निर्मित टैंकों और तालाबों में मछलियों के प्रजनन को किस रूप में जाना जाता है, यहाँ पर आपको बताना है। वैसे तो यहाँ पर करेक्ट आंसर पीसी कल्चर हो जाएगा। ये सब कुछ मैं आपको इसी टॉपिक में बता दूंगा जो कि आपके लिए महत्वपूर्ण यहाँ पर रहेगा। आगे क्वेश्चन क्या है, गेहूं की फसल के बारे में यहाँ पर एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया है। और आगे क्या पूछा गया है, आगे पूछा गया है एक ही फसल को बार-बार उगाने और बहुत अधिक रसायनों का उपयोग करने से मिट्टी हो जाती है, कैसी हो जाती है, उपजाऊ बंजर हो जाती है या सिंचाई के लिए उपयुक्त हो जाती है। आगे क्या है, भारत के किस क्षेत्र में स्थानांतरण खेती करने की प्रथा है, यानी कि स्थानांतरण वाला क्वेश्चन हर बार एग्जाम में आप लोगों से पूछा ही जाता है। और आगे क्वेश्चन क्या पूछा गया है, यहाँ पर भी कृषि से संबंधित ही क्वेश्चन पूछा गया है। चलिए आगे आपको ले चलता हूँ, बहुत सारे क्वेश्चन मैं आपको यहाँ पर कराने वाला हूँ। स्थानांतरित कृषि और घुमंतू पशुचारण किसके उदाहरण हैं, यहाँ पर आपको ये भी बताना पड़ेगा। चलिए आगे यहाँ पर क्वेश्चन क्या है, झूम कृषि। झूम कृषि के बारे में भी मैं आपको सारा कंटेंट यहाँ पर देने वाला हूँ। आगे क्वेश्चन क्या पूछा गया है, कृषि के विषय में कौन सा कथन यहाँ पर सही है, ये भी क्वेश्चन एग्जाम में पूछा गया है। और आगे क्या है, एक प्रकार की खेती जिसमें उच्च उत्पादकता प्राप्त करने के लिए आधुनिक आदानों की उच्च मात्रा का उपयोग किया जाता है, उसे किस रूप में जाना जाता है? ये भी क्वेश्चन पूछा गया है। आगे क्या है, कृषि के प्रकार पर निम्नलिखित वक्तव्यों पर विचार कीजिएगा। यहाँ पर कर्तन दहन कृषि किसको बोलते हैं, है ना, ये सब कुछ आपको यहाँ पर बता दूंगा, आप टेंशन मत लीजिएगा। इन सभी क्वेश्चन को बीच बीच में भी आपको करा दूंगा और वीडियो के लास्ट में भी सारे के सारे क्वेश्चन आपको यहाँ पर करा दूंगा। टॉपिक यहाँ पर आ चुका है, नाम है टॉपिक का कृषि। चलिए यहाँ पर इस टॉपिक को शुरू करते हैं। सबसे पहले आप लोगों को यहाँ पर बताना चाहूँगा, जो आर्थिक क्रियाएं होती हैं ना, क्या होती हैं? जो आर्थिक क्रियाएं होती हैं वो कितने प्रकार की होती हैं? वो तीन प्रकार की होती हैं, प्राथमिक क्रिया, द्वितीयक क्रिया और तृतीयक क्रिया। जो दोस्तों प्राथमिक क्रियाएं होती हैं उनमें क्या क्या आता है और द्वितीयक में क्या आता है और तृतीयक में क्या आता है, वो सबसे पहले आप लोगों को यहाँ पर बताना चाहूँगा। पौधों से परिष्कृत उत्पाद तक के रूपांतरण में तीन प्रकार की आर्थिक क्रियाएं सम्मिलित हैं। ये प्राथमिक, द्वितीयक और तृतीयक क्रियाएं हैं। सबसे पहले आपको यहाँ पर बताना चाहूँगा प्राथमिक क्रिया। प्राथमिक क्रियाओं के अंतर्गत उन सभी क्रियाओं को शामिल किया जाता है जिनका संबंध प्राकृतिक संसाधनों के उत्पादन और निष्कर्षण से है। कृषि, मत्स्यन, संग्रहण इनके अच्छे उदाहरण हैं। तो यहाँ पर मैंने आपको क्या बताया है, प्राथमिक क्रिया के बारे में बताया है। प्राथमिक क्रिया के उदाहरण क्या होते हैं, जैसे हम लोग अध्ययन करेंगे कृषि। कृषि किसमें आती है? ये प्राथमिक क्रिया में आती है। मत्स्य, मत्स्यन का मतलब मछली पालन भी प्राथमिक क्रिया में आता है। संग्रहण, संग्रहण का मतलब होता है इकट्ठा करना, पेड़ पौधों से संबंधित जो फल होते हैं उनको इकट्ठा करना, है ना, वो होता है संग्रहण। और इसके अंतर्गत खनन का भी अध्ययन किया जाता है, खनन गतिविधियां, है ना, ये किसके अंतर्गत आती हैं? ये आती हैं प्राथमिक क्षेत्र के अंतर्गत या प्राथमिक क्रिया के अंतर्गत। अब मैं आपको बताऊंगा द्वितीयक। द्वितीयक क्रियाएं इन संसाधनों के प्रसंस्करण से संबंधित है। प्रसंस्करण का मतलब है प्रौद्योगिकी का इस्तेमाल किया जाता है, यानी कि रूप बदल दिया जाता है। क्या कर दिया जाता है? रूप बदलने की प्रक्रिया को द्वितीयक क्रिया कहते हैं। जैसे कपास है, कपास कैसा उदाहरण है? ये प्राथमिक क्रिया में आता है क्योंकि ये कृषि में उत्पन्न होता है, कृषि के द्वारा, यानी कि खेतों में कपास उत्पन्न होता है, इससे वस्त्र बन जाए, यानी कि इसका रूप बदल जाता है मशीनों के प्रयोग से, तो ये द्वितीयक क्रिया कहलाती है। क्या कहलाती है? द्वितीयक क्रिया कहलाती है। जैसे उदाहरण इस्पात निर्माण, डबल रोटी पकाना, कपड़ा बुनना, इन क्रियाओं के उदाहरण हैं। जैसे एक उदाहरण आपको बताना चाहूँ, गन्ना। गन्ना कहाँ पर होता है? खेतों में होता है। गन्ने से अगर आप लोग चीनी का निर्माण करोगे, किसका? चीनी का निर्माण करोगे तो चीनी द्वितीयक हो जाएगी, गन्ना आपका प्राथमिक हो जाएगा। प्राथमिक का मतलब होता है जो सीधे तौर पर हम लोगों को डायरेक्ट प्राप्त हो जाए, कुछ भी ना करना पड़ा बल्कि हमको डायरेक्ट प्राप्त हो जाए, उनको क्या कहेंगे? उनको कहेंगे प्राथमिक क्रिया, है ना, आपने समझ लिया होगा। अब आगे आपको बताऊंगा तृतीयक क्रियाएं।
है ना। तृतीयक क्रियाएं क्या होती हैं? प्राथमिक व द्वितीयक क्षेत्र को सेवा कार्यों द्वारा सहयोग जो प्रदान करती हैं, जैसे यातायात हो गया, व्यापार हो गया, बैंकिंग हो गया, बीमा, विज्ञापन, ये तृतीयक क्रियाओं के उदाहरण होते हैं, है ना। आपको तीन प्रकार की मैंने यहाँ पर क्रियाएं बता दी। इस टॉपिक में अध्ययन किसका किया जाएगा? फर्स्ट जो आपकी क्रियाएं होती हैं प्राथमिक, उनका अध्ययन किया जाएगा। प्राथमिक में ही आपकी कृषि आती है। चलिए यहाँ पर कृषि की बात करते हैं। कृषि एक प्राथमिक क्रिया है। फसलों, फलों, सब्जियों, फूलों को उगाना और पशुधन पालन इसमें शामिल किया जाता है। विश्व में 50% लोग, कितने लोग? 50% लोग कृषि करते हैं। क्या करते हैं? कृषि कार्यों में संलग्न हैं। भारत की दो तिहाई जनसंख्या अब तक कृषि पर निर्भर है। कितनी? दो तिहाई। दो तिहाई जो जनसंख्या है भारत की ना, वो कृषि कार्यों में ही संलग्न है, यानी कि जुड़ी हुई है। यानी कि आधी तो जनसंख्या क्या करती है, जो 50% लोग हैं वो खेती करते हैं, यानी कि दो तिहाई जनसंख्या खेती करती है। आगे यहाँ पर बताया गया है अनुकूल स्थलाकृति, मृदा और जलवायु क्रिया जो है, ये क्रियाकलाप हैं, ये कृषि के लिए अनिवार्य होते हैं। जिस भूमि पर फसलें उगाई जाती हैं कृषिगत भूमि कहलाती है। जिस पर भूमि पर फसलें उगाई जाती हैं वो कृषिगत भूमि आपकी कहलाती है ना। और आगे आपको यहाँ पर बताना चाहूँगा एक शब्द की उत्पत्ति कैसे हुई है, एग्रीकल्चर। कृषि को इंग्लिश में बोलते हैं एग्रीकल्चर। शब्द की उत्पत्ति लैटिन शब्दों एगर या एग्री, जिसका अर्थ है मृदा, और कल्चर जिसका अर्थ है कृषि करने से हुई है, है ना। कल्चर का मतलब यानी कि कृषि करने से हुई है, इसका मतलब होता है। चलिए आपको यहाँ पर आगे अन्य चीज़ों के बारे में यहाँ पर बताता हूँ। इस मानचित्र में कृषि क्षेत्रों को दर्शाया गया है जो ग्रीन कलर में है, जैसे भारत में, यहाँ पर यूरोप में, है ना, सभी जगहों पर। चलिए आगे, ये जो मैं आपको बताने वाला हूँ ये आप लोग इसको मत छोड़ना, यानी कि इसको बिल्कुल मत स्किप करिएगा। यहाँ से एग्जाम में 5 से 6 क्वेश्चन पूछे गए हैं जो आप लोग स्क्रीन पर ये सब कुछ देख पा रहे होगे, है ना। एग्रीकल्चर, जो एग्रीकल्चर होता है इसमें भी आपके कुछ भाग विभाजित किए गए हैं, उनके बारे में आपको यहाँ पर बताना चाहूँगा, है ना। कल्चर, एग्री में एग्री एक होता है agriculture, sericulture, pisciculture, viticulture, horticulture. मैंने आपको ये चीज़ें बार बार बताई हैं क्योंकि बार बार एग्जाम में पूछी जाती हैं। सबसे पहले एग्रीकल्चर, मृदा की जुताई, फसलों को उगाना, पशुपालन का विज्ञान एवं कला, इसे खेती भी कहते हैं। वहीं सेरीकल्चर यानी कि रेशम का उत्पादन, रेशम के कीटों का वाणिज्यिक पालन, यह कृषक की आय में पूरक हो सकता है। जो रेशम के जो कीड़े होते हैं ना, उनका जो उत्पादन किया जाता है वही सेरीकल्चर कहलाता है। क्या कहलाता है? सेरीकल्चर कहलाता है। पीसी कल्चर, मत्स्य पालन, विशेष रूप से निर्मित तालाबों और पोखरों में मत्स्य पालन क्या कहलाता है? पीसी कल्चर कहलाता है। यहाँ से बहुत क्वेश्चन पूछे गए हैं, है ना।
बीटी कल्चर यानी कि द्राक्षा कृषि, अंगूर की खेती को क्या बोलते हैं? बीटी कल्चर बोलते हैं। वहीं हार्टिकल्चर उद्यान वाली कृषि, इसमें क्या आता है? सब्जी आती है, फूल आते हैं, आपके फल आते हैं ना। फूल फल वाली खेती को क्या बोलते हैं? हार्टिकल्चर बोलते हैं। अंगूर की बीटी कल्चर, मछलियों को पीसी कल्चर, रेशम के कीड़ों को सेरीकल्चर बोलते हैं। ये सभी चीज़ें आपको आनी चाहिए। यहाँ से क्वेश्चन भी हर बार एग्जाम में पूछे गए हैं। सबसे पहले आपको यहाँ से क्वेश्चन करा देता हूँ जितने भी कल्चर वाले पूछे गए हैं एग्जाम में। पहला तो क्वेश्चन यहाँ पर आ चुका है जो कि इस प्रकार से द्राक्षा कृषि यानी कि बीटी कल्चर। मैंने अभी आपको बताया अंगूर की खेती को क्या बोलते हैं? बीटी कल्चर बोलते हैं। विशेष रूप से निर्मित तालाबों में मछलियों का पालन क्या कहलाता है? ये कहलाता है पीसी कल्चर। क्या कहलाता है? पीसी कल्चर कहलाता है। रेशम के कीटों का व्यापारिक पालन क्या कहलाता है? ये कहलाता है सेरीकल्चर। क्या कहलाता है? सेरीकल्चर कहलाता है। व्यावसायिक उपयोग के लिए सब्जियों और फूलों और फलों को उगाना क्या कहलाता है? ये कहलाता है हार्टिकल्चर। क्या कहलाता है? हार्टिकल्चर कहलाता है। देखिएगा यहाँ पर आगे क्वेश्चन क्या पूछा गया है, विशेष रूप से निर्मित टैंकों और तालाबों में मछलियों के प्रजनन को किस रूप में जाना जाता है? तो मैंने अभी आपको बताया पीसी कल्चर के नाम से जाना जाता है। सेरीकल्चर में रेशम के कीटे आएंगे और बीटी कल्चर में अंगूर आएगा, हार्टिकल्चर में फल फूल सब्जियां आएंगी। ये मैंने आपको बता भी दिया है। आगे बताया गया है कृषि तंत्र के बारे में। कृषि या खेती को एक तंत्र के रूप में देखा जा सकता है। इसके महत्वपूर्ण निवेश बीज, उर्वरक, मशीनरी और श्रमिक, जुताई, बुवाई और आगे क्या बताया गया है? आगे बताया गया है सिंचाई, निराई, कटाई, इसकी कुछ संक्रियाएं हैं। इस तंत्र के निर्गतों के अंतर्गत फसल, ऊन, डेयरी और कुक्कुट उत्पाद आते हैं। यहाँ से भी डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा गया है, यहाँ से भी एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया है। तो मैं आपको सिंपल सरल शब्दों में यहाँ पर समझाना चाहूँगा। क्या समझाना चाहूँगा? जो आपकी कृषि होती है, क्या होती है? कृषि होती है। कृषि में सब कुछ आता है। आपकी जो फसलें होती है ना वो भी आती हैं, उसके साथ ऊन, ऊन, ऊन का मतलब जो कपास वाली खेती होती है, ऊन का मतलब जो भेड़ से प्राप्त की जाती है, है ना। डेयरी, डेयरी का मतलब होता है दूध से, जो दूध उत्पादित वाले जो पशु होते हैं, जैसे गाय हो गई, भैंस हो गए, विभिन्न प्रकार के जो जानवर जिनसे मांस या दूध की प्राप्ति की जाती है, वो भी कृषि के अंतर्गत ही शामिल है। चमड़ा अगर आपसे पूछ लिया जाए तो चमड़ा भी कृषि के अंतर्गत ही सम्मिलित किया गया है, क्योंकि यह जानवरों से प्राप्त होता है। जानवरों को भी किसमें रखा गया है? इनको कृषि के क्षेत्र के अंतर्गत ही रखा गया है। कुक्कुट, कुक्कुट का मतलब होता है मुर्गी पालन से, जो मुर्गी पालन है ना, है ना, वो भी कृषि के अंतर्गत ही रखा गया है। यहाँ से क्वेश्चन एग्जाम में पूछा गया है, उस क्वेश्चन को आपको यहाँ पर सबसे पहले कराता हूँ।
क्वेश्चन कुछ इस प्रकार से पूछा गया है, निम्नलिखित कथनों ए और बी पर विचार कीजिए और सही विकल्प का चयन कीजिए। यहाँ पर करेक्ट आंसर बताना है। कृषि क्रियाकलाप विश्व के उन्हीं प्रदेशों में संकेंद्रित है जहां फसल उगाने के लिए उपयुक्त कारक विद्यमान है। ये बात तो बिल्कुल सही है, वहीं पर कृषि होगी जहां इसके सही कारक पाए जाएंगे, है ना। और ऊन हो गया, डेयरी, कुक्कुट उत्पाद कृषि तंत्र के निर्गतों के अंतर्गत आते हैं। अभी मैंने आपको वहां पर बताया है NCERT में, है ना। तो ये दोनों बातें कैसी हैं, दोनों बातें यहाँ पर सही हो जाएंगी। थर्ड विकल्प इस क्वेश्चन का राइट आंसर यहाँ पर हो जाएगा। यहाँ पर बात करेंगे कृषि के प्रकार की। कृषि के आपके प्रकार जो होते हैं वो मुख्यतः मांग और श्रम प्रौद्योगिकी के स्तर के आधार पर। किसके आधार पर दोस्तों? जो भौगोलिक दशाएं होती है ना, जैसे उत्पाद हो गया, उत्पाद की जो मांग हो गई, श्रम हो गया, प्रौद्योगिकी के स्तर के आधार पर कृषि को मुख्य दो प्रकारों में वर्गीकृत किया गया है। पहला क्या है? निर्वाह कृषि, और दूसरा क्या है? वाणिज्यिक कृषि। सबसे पहले बात करेंगे यहाँ पर निर्वाह कृषि की। निर्वाह कृषि सबसे पहले आपको आसान शब्दों में यहाँ पर समझा देता हूँ। वह कृषि जो अपने जीवन यापन के लिए की जाती है, यानी कि जो अपने परिवार का जो पेट होता है ना, उसको भरने के लिए जो खेती की जाती है परिवार को चलाने के लिए, वो खेती निर्वाह कृषि कहलाती है। क्या कहलाती है? निर्वाह कृषि कहलाती है, जो अपने परिवार को चलाने के उद्देश्य से की जाती है, ना कि बिक्री के उद्देश्य से की जाती है। चलिए समझते हैं। इस प्रकार की कृषि कृषक परिवार की आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए की जाती है। पारंपरिक रूप से कम उपज प्राप्त करने के लिए निम्न स्तरीय प्रौद्योगिकी और पारिवारिक श्रम का उपयोग किया जाता है। निर्वाह कृषि को पुनः गहन निर्वाह कृषि और आदिम निर्वाह कृषि में वर्गीकृत किया जा सकता है। सबसे पहले आपको मैंने बताया यहाँ पर निर्वाह कृषि के बारे में, जो अपना घर का जो परिवार का जो पेट होता है ना, उसको भरने के लिए जो खेती की जाती है उसको बोलते हैं निर्वाह कृषि। इसको भी दो भागों में डिवाइड कर दिया गया, एक तो गहन निर्वाह कृषि और एक आदिम निर्वाह कृषि। गहन क्या होता है? जहाँ पर भूमि उपजाऊ हो, जहाँ पर जनसंख्या अधिक हो, जहाँ पर क्या हो, जनसंख्या अधिक हो ना, वहां पर गहन वाली कृषि की जाएगी। वहीं आदिम, आदिम जो प्राचीन काल के औजारों से की जाती है, जो कि पुरानी व्यवस्था से की जाती है, वो आदिम कहलाती है, है ना। इसी के अंतर्गत झूम कृषि का भी अध्ययन किया जाएगा। इतनी बात आपके पल्ले पड़ चुकी होगी। चलिए आगे यहाँ पर बढ़ते हैं। आगे यहाँ पर बात करेंगे गहन निर्वाह कृषि की। किसान एक छोटे भूखंड पर साधारण औजारों और अधिक श्रम से खेती करता है। अधिक धूप वाले दिनों से युक्त जलवायु और उर्वरक मृदा वाले खेतों में एक वर्ष में एक से अधिक फसलें उगाई जा सकती हैं।
चावल मुख्य फसल होती है। अन्य फसलों में गेहूं, मक्का, दलहन, तिलहन आदि है। गहन निर्वाह कृषि दक्षिणी, दक्षिणी पूर्वी और पूर्वी एशिया के सघन जनसंख्या वाले मानसूनी प्रदेशों में प्रचलित है। तो इन देशों को भी आप अपने भेजे में इनको भी सेव कर लेना, क्योंकि ये भी महत्वपूर्ण है, एग्जाम में पूछा जा सकता है। कहाँ कहाँ पर हो, होती है ये कृषि? दक्षिण पूर्वी और पूर्वी एशिया के सघन, जहाँ पर जनसंख्या अधिक होगी वहीं पर ये कृषि की जाएगी। पहली बात, इनमें एक से अधिक वर्ष में फसलें उगाई जाती हैं ना। और आपको आगे यहाँ पर बताऊंगा स्थानांतरित कृषि के बारे में। किसके बारे में? स्थानांतरित कृषि के बारे में। अमेजन बेसिन के सघन वन क्षेत्र, अमेजन बेसिन मैंने आपको यह भी पढ़ा दिया था टॉपिक, है ना, जो कि क्लास सेवन्थ में है आपका भूगोल का टॉपिक। प्लेलिस्ट आपको मिल जाएगी ज्योग्राफी करके, है ना, ज्योग्राफी की प्लेलिस्ट मिल जाएगी, वहां से सभी टॉपिक आप इसी प्रकार से देख सकते हो। अमेजन बेसिन के सघन वन क्षेत्रों में कैसी खेती की जाती है? स्थानांतरित कृषि की जाती है। उष्णकटिबंधीय अफ्रीका में भी, दक्षिण पूर्व एशिया में भी और उत्तर पूर्वी भारत के भागों में यह प्रचलित है। ये भारी वर्षा और वनस्पति के तीव्र पुनर्जनन वाले क्षेत्र में की जाती है। वृक्षों को काटकर जलाकर भूखंड को साफ किया जाता है, तब राख को मृदा में मिलाया जाता है। मक्का, रतालू, आलू, कसावा जैसी फसलों को उगाया जाता है। भूमि की उर्वरता की समाप्ति के बाद यह भूमि छोड़ दी जाती है। कृषक नए भूखंड पर चला जाता है। स्थानांतरित कृषि को कर्तन एवं दहन कृषि के नाम से भी जानते हैं। बहुत महत्वपूर्ण बात यहाँ पर कही गई है, बिल्कुल सरल शब्दों में आप लोग इसको समझ लो। स्थानांतरित कृषि जो होती है इसका दूसरा नाम क्या है? इसका दूसरा नाम है झूम खेती। क्या कहते हैं इसको? इसका दूसरा नाम क्या है? इसका दूसरा नाम है झूम खेती। और इसका तीसरा नाम क्या है? कर्तन दहन खेती। कर्तन दहन खेती इसका तीसरा नाम है। तो तीन नाम आप इसको याद रखेंगे। स्थानांतरित कृषि को तीन नामों से जानते हैं। एक तो झूम खेती हो गया, दूसरा कर्तन दहन खेती हो गया। आखिर स्थानांतरित कृषि होती कैसे है? ये स्थान बदल कर होती है। जैसे स्थान है ना, उसको बदल दो, दूसरे स्थान पर चले जाओ, वहां के जितने भी पेड़ पौधे जंगल है ना, उनको आग से जला दो। जलाने के बाद जो राख बचती है ना, राख, राख किसका काम करती है? उर्वरक का काम करती है, मृदा को उपजाऊ बनाती है। यही होता है ना स्थानांतरित कृषि। बिल्कुल सरल शब्दों में मैंने आपको यहाँ पर समझाने का प्रयास किया है। ये भारत के उत्तर पूर्वी क्षेत्रों में प्रचलित है। कहाँ पर प्रचलित है? उत्तर पूर्वी भारत के क्षेत्रों में यह प्रचलित है, है ना। इसलिए इसको कर्तन दहन, कर्तन का मतलब होता है काटना। क्या मतलब होता है? काटना। दहन का मतलब होता है जलाना। ऐसी खेती जिसमें पेड़ पौधों को काटकर जला दिया जाता है, जो कि जो कि क्या होती है, ये स्थान बदल कर खेती की जाती है, इसलिए इसको स्थानांतरित कृषि, कर्तन दहन कृषि, झूम कृषि के नाम से भी जानते हैं। और आपको यहाँ पर बताना चाहूंगा इसके विभिन्न नाम क्या हैं, वो भी आप सबसे पहले यहाँ पर समझ लो। झूमिंग, उत्तर पूर्वी भारत में कर्तन दहन कृषि या स्थानांतरित कृषि को किस नाम से जानते हैं? झूमिंग के नाम से जानते हैं। मिल्पा, मैक्सिको और मध्य अमेरिका में क्या बोलते हैं? मिल्पा बोलते हैं। ब्राजील में इसको बोलते हैं रोका, ब्राजील में बोलते हैं रोका, लदांग में बोलते हैं मलेशिया, और इंडोनेशिया में क्या बोलते हैं? इंडोनेशिया, यहाँ पर लिखना चाहूंगा इंडोनेशिया, है ना। इंडोनेशिया और मलेशिया में लादांग बोलते हैं। बहुत महत्वपूर्ण है, यहाँ से आपके T G T, P G T, B P S C, T R E के एग्जाम में, यानी कि टोटल एग्जाम जितने भी कंपटीशन लेवल के होते हैं ना, यूपीएससी के लेवल तक के, यहाँ से हर बार क्वेश्चन पूछा जाता है। लदांग कहते हैं मलेशिया में और इंडोनेशिया में, रोका कहते हैं ब्राजील में, मिल्पा मिल्पा कहते हैं कहाँ पर? मैक्सिको और अमेरिका में, झूमिंग कहते हैं उत्तर पूर्वी भारत में। किसको कहते हैं? स्थानांतरित कृषि, कर्तन दहन कृषि को बोलते हैं ना। चलिए इतना मैंने आपको यहाँ पर बता दिया। यहीं से बहुत सारे एग्जाम में क्वेश्चन पूछे गए हैं। अब उन सभी क्वेश्चन को एक एक करके आपको यहाँ पर करा देता हूँ। यहाँ पर पहला क्वेश्चन क्या है? स्थानांतरण कृषि को मिल्पा के रूप में जाना जाता है। तो क्वेश्चन पूछ लिया गया डायरेक्ट। मैंने अभी आपको बताया मिल्पा कहाँ पर बोलते हैं? मैक्सिको में बोलते हैं और मध्य अमेरिका में बोलते हैं। मध्य अमेरिका में इसको क्या बोलते हैं? मैक्सिको और अमेरिका में स्थानांतरण कृषि को मिल्पा के नाम से जानते हैं। किसके नाम से? मिल्पा के नाम से जानते हैं। भारत में इसको क्या कहते हैं? झूमिंग कहते हैं। उत्तर पूर्वी भारत में इसको झूमिंग के नाम से जानते हैं। ब्राजील में क्या कहते हैं? ब्राजील में इसको रोका बोलते हैं। क्या बोलते हैं? रोका बोलते हैं। और मलेशिया में क्या बोलते हैं? लादांग बोलते हैं। मलेशिया में क्या बोलते हैं? लादांग बोलते हैं। ये सारी जानकारी मैंने आपको पहले ही बता दी और क्वेश्चन आगे यहाँ पर कुछ आपके दिए गए हैं। यहाँ पर क्या है? मिल्पा, रोका, मिल्या किसके विभिन्न नाम हैं। यहाँ पर ये, यहाँ पर टाइपिंग मिस्टेक है। मिल्पा और रोका ये किसके हैं? स्थानांतरित कृषि के हैं। किसके? स्थानांतरित कृषि के नाम हैं, जो कि अलग अलग क्षेत्रों में अलग अलग नामों से जानी जाती है। और यहाँ पर मैंने इतना आपको बता दिया। और यहाँ पर एक दो क्वेश्चन आगे भी पूछे गए हैं, उन क्वेश्चन को भी यहाँ पर आपको कराता हूँ, है ना। जैसे आगे यहाँ पर क्वेश्चन क्या पूछा गया है? स्थानांतरित कृषि घुमत्तु पशुचारण निम्नलिखित में से किसके उदाहरण हैं? स्थानांतरित कृषि कैसी है? ये दोस्तों कैसी कृषि है? प्राचीन निर्वाह कृषि है। कैसी है? ये आपकी प्राचीन निर्वाह कृषि के अंतर्गत आती है, है ना।
अब यहाँ पर आगे बात करेंगे चलवासी पशुचारण की। सिंपल शब्दों में सबसे पहले आप समझ लो चलवासी पशुचारण क्या होता है। पशु जो होते हैं ना, पशु जानवर, इनको लोग क्या करते हैं, एक स्थान से दूसरे स्थान पर लेते जाते हैं, यानी कि इनको एक स्थान पर दूसरे स्थान पर लेकर जाते हैं, वही चलवासी पशुचारण कहलाता है। जहाँ पर इनको पानी प्राप्त हो जाए, जहाँ पर इनको अच्छी घास उपलब्ध हो, वहीं पर ये अपने जानवरों के साथ चले जाते हैं। तो ये क्या कहलाता है, चलवासी पशुचारण कहलाता है। चलिए समझते हैं। सहारा के अर्ध शुष्क, सहारा क्या है, एक रेगिस्तान है। शुष्क प्रदेशों में और मध्य एशिया और भारत के कुछ भागों जैसे राजस्थान हो गया, जम्मू और कश्मीर हो गया, में यह प्रचलित है। तो चलवासी पशुचारण कहाँ पर प्रचलित है? भारत में, राजस्थान में और जम्मू कश्मीर में प्रचलित है। इस प्रकार की कृषि में पशुचारक जो पशुओं को चराता है, अपने पशुओं के साथ चारे और पानी के लिए एक स्थान से दूसरे स्थान पर निश्चित मार्गों से घूमते रहते हैं। तो इसको क्या बोलते हैं, चलवासी पशुचारण बोलते हैं। पशुचारक मुख्यतः भेड़, ऊंट, मवेशी, याक, बकरियां पालते हैं। ये पशुचारकों और उनके परिवारों के लिए दूध, मांस, ऊन, खाल और अन्य उत्पाद उपलब्ध कराते हैं। तो यहाँ पर मैंने किसके बारे में समझ समझा दिया आपको, चलवासी पशुचारण के बारे में आपको समझा दिया। जो जो पशुचारक होते हैं वो पानी और घास घास की उपलब्धता के अनुसार अपने पशुओं को एक स्थान से दूसरे स्थान पर लेकर जाते हैं, वही पशुचारण कहलाता है। आगे यहाँ पर क्या है, वाणिज्यिक कृषि। वाणिज्यिक कृषि जो व्यापार के लिए की जाती है वही आपकी वाणिज्यिक कृषि होती है। सबसे पहले समझ लो यहाँ पर वाणिज्यिक कृषि में फसल उत्पादन और पशुपालन बाजार विक्रय हेतु किया जाता है। इसमें विस्तृत कृषि क्षेत्र और अधिक पूंजी का उपयोग किया जाता है। अधिकांश कार्य मशीनों द्वारा ही किया जाता है। वाणिज्यिक कृषि में वाणिज्यिक अनाज कृषि, मिश्रित कृषि और रोपण कृषि शामिल है। जो वाणिज्यिक कृषि होती है ना, ये व्यापार के लिए प्रमुख मानी जाती है। जो व्यापार के उद्देश्य से कृषि की जाती है वो वाणिज्यिक कृषि की जाती है। इनमें विभिन्न प्रकार की फसलें आपकी शामिल की गई हैं, जैसे अनाज वाली फसल हो गई, गेहूं, चावल, मक्का, जिसको आगे अभी पढ़ाएंगे आपको, है ना। मिश्रित कृषि जिसमें चारे की फसल और खाने वाली फसल दोनों आती हैं। रोपड़ कृषि जिसमें चाय, कहवा, चाय हो गया, कहवा हो गया, है ना, जो रोपड़ कृषि के अंतर्गत आते हैं। अनानास हो गया, ये सारी की सारी चीज़ें जो चाय हो गई वो भी रोपड़ के अंतर्गत आती है, उनका अध्ययन यहाँ पर आपको करवाऊंगा। चलिए सबसे पहले वाणिज्यिक अनाज के बारे में यहाँ पर जान लेते हैं। ये किस क्षेत्र में उगाई जाती हैं, है ना। ये वाणिज्यिक उद्देश्य के लिए उगाई जाती हैं। गेहूं, मक्का सामान्य रूप से उगाई जाने वाली फसलें हैं। उत्तर अमेरिका हो गया, यूरोप और एशिया, शीतोष्ण घास के मैदान वाणिज्यिक अनाज कृषि के प्रमुख क्षेत्र हैं, ठीक है ना। ये क्षेत्र सैकड़ों हेक्टेयर के बड़े फार्मों से युक्त विरल आबादी वाले हैं। अत्यधिक ठंड वर्धकाल वर्ध वर्धन काल को बाधित करती है और केवल एक ही फसल उगाई जा सकती है ना।
एक ही फसल उगाई जा सकती है। सबसे पहले यहाँ पर बात करेंगे मिश्रित कृषि की। किसकी? मिश्रित कृषि की यहाँ पर बात करने वाले हैं। भूमि का उपयोग भोजन व चारे की फसल उगाने और पशुधन पालन के लिए किया जाता है। यह यूरोप, पूर्वी संयुक्त राज्य अमेरिका, अर्जेंटीना, दक्षिणी पूर्वी ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड और दक्षिण अफ्रीका में प्रचलित है। कौन सी कृषि? मिश्रित। मिश्रित में क्या होता है, इसमें दोस्तों पशुओं को भी पाला जाता है, चारे वाली फसल भी यहाँ पर उगाई जाती है और जो हम लोग जो खाते हैं ना खेती वाली फसलें, गेहूं मक्का, वो भी इसके साथ खाने वाली फसलें भी उगाई जाती हैं। तो पशु पालन भी किया जाता है, चारा भी उगाया जाता है, फसल भी उगाई जाती है, इसीलिए इसको मिश्रित बोलते हैं। सब कुछ इसमें किया जाता है, है ना। कौन कौन से क्षेत्र मैंने आपको बताए, ये आप यहाँ पर देख लीजिएगा। चलिए आगे आपको ले चलता हूँ। आगे यहाँ पर बात करूंगा किसकी, रोपड़, रोपड़ कृषि की बात करूंगा। ये सारे क्वेश्चन आपको करा देता हूं, एक बार आप इसको अच्छे ढंग से केवल और केवल सुनते चलिएगा। रोपड़, रोपड़ कृषि के उदाहरण आपको बताना चाहूँ, चाय, चाय कैसी फसल है? रोपड़ है। चाय, कहवा, काजू, रबड़, केला अथवा कपास की एकल फसल उगाई जाती है। इसमें बृहद पैमाने पर श्रम और पूंजी की आवश्यकता होती है, यानी कि इसमें श्रम बहुत अधिक लगता है, उसके साथ पूंजी यानी कि धन की भी बहुत अधिक आवश्यकता यहाँ पर होती है। उसके साथ दोस्तों उत्पाद का प्रसंस्करण खेतों पर ही या निकट के कारखानों में ही किया जा सकता है। इस प्रकार इस कृषि में परिवहन जाल के विकास की अनिवार्यता होती है। ये कृषि जो दोस्तों मैं आपको बता रहा हूँ ना, रोपड़ वाली कृषि, इसमें परिवहन भी होना चाहिए, यानी कि सामान को एक जगह से दूसरी जगह ले जाने के लिए परिवहन की भी आवश्यकता होती है। श्रम बहुत अधिक लगता है, पूंजी भी बहुत अधिक लगती है। यहाँ पर प्रकार मैंने आपको बताया दिए, चाय, कहवा, काफ़ी, रबड़, केला, अनानास, है ना, काजू, ये कैसी है? ये रोपड़ फसलों के कुछ उदाहरण हैं। जो रोपड़ फसलें की जाती हैं ये विश्व के उष्णकटिबंधीय प्रदेशों में की जाती हैं। उष्णकटिबंधीय क्या होता है दोस्तों? जहाँ पर धूप ज़्यादा ज़्यादा निकलती है, जो बीच वाला जो भूमध्य जो भूमध्य वाला क्षेत्र होता है ना, कर्क और मकर रेखा के बीच वाला क्षेत्र, उसी को बोलते हैं उष्णकटिबंधीय क्षेत्र। मलेशिया में रबड़ की जाती है, ब्राजील में कहवा, भारत और श्रीलंका में चाय के कुछ उदाहरण हैं। ये उदाहरण बहुत महत्वपूर्ण है, एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, इसलिए मैंने इन चीज़ों को यहाँ पर हाईलाइट किया है। यहाँ पर सबसे पहले आप लोग क्वेश्चन को पढ़िएगा। एक प्रकार की खेती जिसमें उच्च उत्पादकता प्राप्त करने के लिए आधुनिक आदानों की उच्च मात्रा का उपयोग किया जाता है, उसे किस रूप में जाना जाता है? जिसमें उच्च उत्पादकता हम लोगों को प्राप्त हो सके और जो आधुनिक मशीनों का हम लोग प्रयोग करते हैं उस कृषि को क्या बोलते हैं? उस कृषि को बोलते हैं वाणिज्यिक कृषि, जो कि मुख्य रूप से व्यापार यानी कि धन कमाने के उद्देश्य से की जाने वाली खेती होती है ना। इसमें बड़ी बड़ी मशीनों का इस्तेमाल किया जाता है, पूंजी का इस्तेमाल किया जाता है, है ना, श्रमिकों का इस्तेमाल यहाँ पर किया जाता है, जिससे कि उच्च उत्पादकता यहाँ पर प्राप्त हो सके। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? वाणिज्यिक कृषि यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा। निर्वाह कृषि जो पारिवारिक जो परिवार को चलाने के लिए की जाती है वो होती है निर्वाह कृषि, मैंने आपको पहले ही बताया था। और दोस्तों आगे यहाँ पर क्वेश्चन है आपका, खेती का दिया गया विवरण पढ़ें और उसके प्रकार की यहाँ पर पहचान करें। एक फसल को काटने के बाद भूमि को कुछ वर्षों के लिए खाली छोड़ दिया जाता है, वहाँ कुछ भी नहीं उगाया जाता है। बांस या खरपतवार जो उस भूमि पर उगते हैं उसको बाहर नहीं निकाला जाता है, उन्हें काट कर जला दिया जाता है। राख भूमि को उपजाऊ बनाती है। जब भूमि खेती के लिए तैयार हो जाती है तो उसे हल्के से खोदा जाता है, जुताई नहीं की जाती है, इस पर बीज गिराए जाते हैं। तो ये झूम खेती कहलाती है। क्या कहलाती है? झूम खेती कहलाती है, जिसमें वनस्पतियों यानी कि पेड़ पौधों को काट कर जलाया जाता है, राख बचती है तो उसमें बीज को बो दिया जाता है, वो कहलाती है झूम खेती, जिसको आदिम निर्वाह कृषि कहते हैं, जिसको कर्तन दहन खेती कहते हैं। क्या बोलते हैं? कर्तन दहन खेती के नाम से भी इसी को ही जानते हैं। ये मैंने आपको बता भी दिया था। आगे यहाँ पर क्वेश्चन का आपको करना क्या है, यहाँ पर मिलान करना है। चलिए करते हैं मिलान। मैंने आपको ये बता भी दिया है, है ना। गहन निर्वाह कृषि के बारे में मैंने आपको बताया, स्थानांतरित के बारे में भी मैंने आपको बताया, वाणिज्यिक के बारे में भी आपको बताया है। अगर आपको एक का मिलान यहाँ पर आता है तो क्वेश्चन आपका यहाँ पर सोल्व हो जाएगा। जैसे मैंने आपको क्या बताया, स्थानांतरित कृषि के बारे में आपने अच्छे ढंग से समझ लिया होगा, जिसको झूम खेती के नाम से भी जानते हैं। चलिए करते हैं। ब्राजील में कॉफी क्या है? कॉफी एक बागान वाली खेती है। कैसी खेती है? बागान वाली खेती, यानी कि ये एक रोपड़ फसल है। रोपड़ मैंने आपको बताया था, रोपड़ में चाय आती है, कॉफी आती है, कहवा आता है, काजू आता है, रबड़ आता है, केला आता है, अनानास आता है। ये क्या है? यह है रोपड़। तो इस यहाँ पर बागान का मिलान किसके साथ होगा? यहाँ पर होगा ब्राजील में कॉफी के साथ। बी का ए, बी का ए आपको ढूंढना है तो आपको सेकेंड विकल्प में मिलेगा। तो इस प्रकार इस क्वेश्चन का राइट आंसर सेकेंड विकल्प ही यहाँ पर हो जाएगा, है ना। तो इस प्रकार से आप कर सकते हो बिल्कुल आसान तरीके से, है ना, बिल्कुल कर सकते हो। और मैंने आपको बताया था गहन निर्वाह कृषि के बारे में, ये मानसूनी क्षेत्र में की जाती है जहाँ पर जनसंख्या अधिक होती है, है ना, ये भी मैंने आपको बताया था। और आगे अगर मैं बात करूं किसकी, स्थानांतरित कृषि की, तो ये उष्णकटिबंधीय प्रदेशों में की जाती है, जैसे अमेजन बेसिन का क्षेत्र। कैसा क्षेत्र? अमेजन बेसिन का जो क्षेत्र है वहां पर भी स्थानांतरित कृषि भी की जाती है, कर्तन दहन वाले। वाणिज्यिक अनाज खेती कहाँ पर की जाती है? ये शीतोष्ण घास के मैदान में खेती की जाती है। तो ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, सेकंड विकल्प इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, है ना। इस चीज को आप ध्यान में रखिएगा, जो कि मैंने आपको यहाँ पर बता दी है। आगे क्या है क्वेश्चन यहाँ पर है, कृषि के अतिरिक्त इनमें से कौन गैर कृषि कार्य करते हैं? जो कृषि ना करते हो वो गैर कृषि होती है, गैर कृषि कार्य करते हैं। कृषि मजदूर ये भी कृषि करता है, छोटे किसान ये भी कृषि करते हैं, बड़े किसान ये भी कृषि करते हैं। तो सही विकल्प कौन सा है? सही विकल्प आपका क्या होगा? तीनों आपके यहाँ पर हो जाएंगे, गैर कृषि कार्य करते हैं, है ना।
क्या करते हैं? कृषि के अतिरिक्त गैर कृषि कार्य करते हैं, बिल्कुल करते हैं। कृषि जो मजदूर होता है ये भी कृषि करता है, छोटे किसान भी, बड़े किसान भी। यहाँ पर ये करेक्ट आंसर यहाँ पर तीनों इसके हो जाएंगे। अब मैं आपको यहाँ पर बताऊंगा मुख्य फसलों के बारे में, है ना, मुख्य फसलों के बारे में। फसलें कृषि आधारित उद्योगों को भी कच्चे माल की आपूर्ति करती हैं। गेहूं, चावल, मक्का, बाजरा मुख्य खाद्य फसलें हैं जिनको हम लोग खाते हैं। जूट और कपास रेशेदार फसलें, चाय और कैफा मुख्य पेय फसलें हैं। तो यहाँ पर हम लोग बात करेंगे किसकी? गेहूं की, चावल की, मक्का और बाजरा की, जो कि खाने वाली फसलें। वहीं जूट और कपास दो ऐसी फसलें जो रेशेदार के अंतर्गत आती हैं। चाय और कहवा कैसी फसलें? पेय पदार्थ हैं, पीने वाली मतलब कि एक प्रकार से फसलें होती हैं। अब यहाँ पर बात किसकी करेंगे? चावल की बात करेंगे। चावल को सबसे पहले समझ लो, यह विश्व की मुख्य फसल है। यह उष्णकटिबंधीय और उपोष्णकटिबंधीय प्रदेशों का मुख्य आहार है। चावल के लिए उच्च तापमान चाहिए, अधिक आर्द्रता और वर्षा की भी आवश्यकता होती है। यह फसल चीकायुक्त जलोढ़ मृदा जिसमें जल रोकने की क्षमता हो में सर्वोत्तम ढंग से बढ़ती है। चीन चावल उत्पादन में अग्रणी है, यानी कि आगे है। इसके बाद भारत का नंबर आता है, फिर जापान का, श्रीलंका का और मिस्र का। अनुकूल जलवायुविक दशाओं जैसे पश्चिमी बंगाल और बांग्लादेश में एक वर्ष में दो तीन फसलें उगाई जा सकती हैं चावल की, है ना। ये मैंने आपको बताया किसके बारे में, चावल के बारे में मैंने आपको यहाँ पर अच्छे ढंग से बता दिया, है ना। उच्च तापमान और अधिक आर्द्रता और वर्षा की आवश्यकता होती है। अब मैं बात करूंगा यहाँ पर गेहूं की। गेहूं के वर्धन काल, वर्धन काल का मतलब होता है जब गेहूं बोया जाता है, खेत में जब गेहूं बोया जाता है, है ना, वर्धन काल में मध्यम तापमान और वर्षा, यानी कि बोते समय तो तापमान मध्यम चाहिए, वर्षा भी मध्यम चाहिए, नाम मात्र की चाहिए। शस्य कर्तन यानी कि काटते समय तेज धूप की आवश्यकता होती है। बोते समय गेहूं जो बोया जाता है इसी महीने में बोया जाता है, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर में बोया जाता है और काटा तो अप्रैल, मतलब कि अप्रैल तक ये काट लिया जाता है। काटते समय इसको तेज धूप की आवश्यकता पड़ती है। गेहूं की कैसी फसल है? ये गेहूं रबी की फसल में आती है। किसकी फसल में? रबी की फसल में आती है। इसका विकास सुअपवाहित दोमट मृदा में सर्वोत्तम ढंग से होता है। गेहूं संयुक्त राज्य अमेरिका, कनाडा, अर्जेंटीना, रूस, यूक्रेन, ऑस्ट्रेलिया और भारत में विस्तृत रूप से उगाया जाता है। भारत में यह शीत ऋतु में उगाया जाता है। अक्टूबर और नवंबर के महीनों में यह फसल उगाई जाती है भारत में। चलिए आगे बात करूंगा मिलेट की। मिलेट क्या होता है? ये मोटा अनाज होता है। मोटा अनाज जैसे ज्वार हो गया, बाजरा हो गया, रागी हो गया। ग्रामीण छात्र के जो लोग वीडियो को देख रहे हैं वो सब कुछ जानते होंगे, है ना। ज्वार क्या होता है, बाजरा क्या होता है, रागी क्या होता है, सब कुछ जानते होंगे। ये कैसे अनाज होते हैं? ये मोटे अनाज होते हैं। जैसे मक्का है, मक्का कैसा है? ये एक मोटा अनाज होता है।
ऐसी फसलों को उगाने के लिए कम वर्षा चाहिए होती है, उच्च मध्यम का तापमान चाहिए होता है, पर्याप्त सूर्य की प्रकाश की आवश्यकता होती है। और यह जो फसल उगती है ये बलुई मृदा में और उपजाऊ मृदा में, कम उपजाऊ मृदा हो तो भी चल सकती है, है ना। ये बात मैंने की मिलेट की। चलिए आगे बात करेंगे। आगे यहाँ पर दोस्तों बात करेंगे किसकी, ये जो फसल आपकी उगाई जाती है ये नाइजर, नाइजीरिया, चीन, नाइजर इनके अन्य उत्पादक क्या है, उत्पादक देश हैं मिलेट, मिलेट फसल के। यहाँ पर आपको मक्के की खेती का चित्र भी दिखाया गया है। एक लेडीज जो है वो मक्के की यहाँ पर तोड़ाई कर रही है ना, मक्के को यहाँ पर तोड़ रही है। आगे यहाँ पर बात करेंगे मक्के की, मक्का। तो मक्का कैसी फसल है, ये एक मिलेट फसल है। कैसी? मिलेट। मिलेट का मतलब मोटा अनाज। इसके लिए मध्यम तापमान, वर्षा, अधिक धूप की आवश्यकता होती है। इसे सुअपवाहित उपजाऊ मृदा की आवश्यकता होती है। मक्का उत्तर अमेरिका, ब्राजील, चीन, रूस, कनाडा, भारत और मैक्सिको में उगाई जाती है, है ना। मक्का, मक्का को कॉर्न के नाम से भी जानते हैं। विश्व में इसकी विभिन्न रंग बिरंगी प्रजातियां भी पाई जाती हैं, यानी कि मक्का भी रंग बिरंगा पाया जाता है। आकृति में आप लोग इसको देख पा रहे होगे। कपास के बारे में, कपास कैसी फसल है? कपास एक रेशेदार फसल है, है ना। कैसी फसल है? रेशेदार एक फसल है जो कि खाने पीने में उपयोग नहीं की जाती है, बल्कि वस्त्र के निर्माण में उपयोग की जाती है। इसकी वृद्धि के लिए उच्च तापमान, हल्की वर्षा, 200 से 210 पाला रहित दिन, पाला ना पड़ता हो 200 दिन तक, है ना, और तेज चमकीली धूप की आवश्यकता होती है। यह काली और जलोढ़ मृदा में सर्वोत्तम उगती है। तो एक क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाता है, काली मृदा में कौन सी फसल उगाई जाती है, कौन सी सर्वोत्तम उगाई जाती है? तो कपास काली मृदा के लिए उपयुक्त मानी जाती है, है ना। चीन, संयुक्त राज्य अमेरिका, भारत, पाकिस्तान, ब्राजील, मिस्र कपास के अग्रणी उत्पादक हैं। ये अग्रणी उत्पादक देश हैं। सूती वस्त्र उद्योग के लिए कच्चा माल उपलब्ध कराते हैं ये देश। आगे बढ़ने से पहले आपको यहाँ पर एक जानकारी यहाँ पर बताना चाहूँगा। यहाँ पर क्या है, रोचक तथ्य। रोचक तथ्य के बारे में आप लोग यहाँ पर जान लीजिएगा। कॉफ़ी के पौधों की खोज किसने की? कॉफ़ी के जो पौधे हैं उसकी खोज किसने की थी? कॉफ़ी की खोज के विषय में विभिन्न कहानियां प्रचलित हैं। लगभग 850 ईस्वी में कालदी नाम का एक अरबवासी जो बकरी चराने वाला था, अपनी बकरियों की अनोखी उछल कूद और हरकतों को देखकर परेशान था। एक दिन उसने भी उस सदा रहित पौधों की फलियों को चख कर देखा जिन्हें उसकी बकरियां प्रतिदिन खाया करती थीं, है ना। उसने आनंद के भाव का अनुभव करने के बाद अपनी खोज के विषय में संसार को बताया। लो भैया, यहाँ पर कॉफ़ी की खोज हो गई। चलिए आगे यहाँ पर बात करेंगे, किसकी बात करेंगे, पटसन की बात कर लेता हूँ, फिर उसके बाद कॉफ़ी की मैं बात करूँगा।
पटसन, पटसन क्या है? ये भी एक रेशेदार फसल है। कैसी फसल है? रेशेदार फसल होती है पटसन। पटसन को सुनहरा क्या बोलते हैं? सुनहरा रेशा के नाम से भी जानते हैं। तो कई कई एग्जाम में पूछा जाता है सुनहरा रेशा किसको बोलते हैं, तो पटसन को बोलते हैं। एक क्वेश्चन बोला पूछा जाता है सुनहरा जरी, सुनहरी जरी, सुनहरी जरी किसको बोलते हैं? जरी है ना, तो जरी बोलते हैं जूट को। किसको? सुनहरी जरी किसको बोलते हैं? जूट को बोलते हैं। सुनहरा रेशा बोलते हैं पटसन को। अंतर आप लोग यहाँ पर समझ लीजिएगा। जूट भी एक रेशेदार फसल के अंतर्गत आती है, जूट भी, परंतु जूट का उल्लेख नहीं किया गया यहाँ पर, पटसन का किया गया है। यह जलोढ़ मृदा में अच्छे ढंग से विकसित होता है और उच्च तापमान और भारी वर्षा आर्द्र जलवायु की आवश्यकता होती है। यह फसल उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों में उगाई जाती है। कैसे क्षेत्र में? उष्णकटिबंधीय में। भारत और बांग्लादेश पटसन के अग्रणी उत्पादक हैं। भारत और बांग्लादेश, भारत नंबर एक पे है आपका उगाने में। अब मैं बात करूंगा कॉफी की। कॉफी, कॉफी की खोज के बारे में मैंने आपको बता ही दिया। इसके लिए गर्म एवं आर्द्र जलवायु और सुअपवाहित दोमट मृदा की आवश्यकता होती है। यहाँ से क्वेश्चन भी एग्जाम में इसी वर्ष पूछा गया है, जुलाई वाले महीने में पूछा गया था, है ना, जुलाई 2024 में पूछा गया था। इसके लिए गर्म क्या चाहिए? गर्म और आर्द्र जलवायु चाहिए। फसल की वृद्धि के लिए पर्वतीय ढाल, है ना। ब्राजील कॉफी का अग्रणी उत्पादक है। इसके बाद कोलंबिया और भारत का नंबर आता है। तो सबसे पहली बात है, इसको गर्म और आर्द्र जलवायु चाहिए होती है, पर्वतीय ढाल पर उगाई जाती है अच्छी तरीके से। ब्राजील कॉफी का नंबर एक उत्पादक देश है। इसके बाद कोलंबिया और भारत का नंबर आता है, है ना। आगे बात करेंगे, चलिए चाय की मैं बात कर लेता हूँ, फिर एक साथ इन क्वेश्चन को कराऊंगा। यहाँ पर चाय रोपण कृषि आपको दी गई है, जिनकी पत्तियों को यहाँ पर तोड़ा जाता है, पत्तियों का उपयोग यहाँ पर किया जाता है। चाय जो है बागानों में उगाई जाने वाली एक पेय फसल है। इसकी कोमल पत्तियों की वृद्धि के लिए ठंडी जलवायु और वर्षा समवितरित उच्च वर्षा की आवश्यकता होती है। जबकि कॉफी के बारे में मैंने आपको बताया, इसको गर्म जलवायु चाहिए। कैसी? गर्म चाहिए, और जबकि चाय को ठंडी चाहिए, है ना, चाय को ठंडी चाहिए। वहाँ पर वर्षा भी नहीं चाहिए, यहाँ पर इसको उच्च वर्षा भी चाहिए। इसके लिए सुअपवाहित दोमट मृदा और मंद ढाल की आवश्यकता होती। पत्तियों को चुनने के लिए अधिक संख्या में श्रमिकों की आवश्यकता होती। तो क्वेश्चन यहाँ से पूछा गया है चाय और कॉफी का। चाय और कॉफी का क्वेश्चन पूछा गया है। चाय कहाँ पर होती है? ठंडी जलवायु और जहाँ पर उच्च वर्षा हो। चाय कैसी चाहिए? ठंडी जलवायु चाहिए और ज़्यादा वर्षा इसको चाहिए। और कॉफ़ी को क्या चाहिए? कॉफ़ी के बारे, बारे में मैंने आपको बताया था, इसको क्या चाहिए? गर्म जलवायु चाहिए और आर्द्र जलवायु, गर्म और आर्द्र जलवायु चाहिए। तो चलिए सबसे पहले क्वेश्चन आप निम्न में से कौन सही सुमेलित है, है ना, मैंने आपको बताया है कॉफ़ी और चाय से संबंधित कौन सा सही सुमेलित है।
कॉफ़ी, कॉफ़ी के लिए ठंडी और शुष्क जलवायु चाहिए, बिल्कुल गर्म, बिल्कुल गर्म चाहिए। कैसी चाहिए? बिल्कुल गर्म चाहिए, ना कि ठंडी चाहिए। ठंडी तो चाय को चाहिए। चाय की बात करूं तो गर्म जलवायु की बात करी गई है। उच्च वर्षा तो चाहिए, ये तो बात सही है, परंतु गर्म थोड़ी ना चाहिए, इसको तो ठंडी चाहिए। ये दोनों यहाँ पर कथन आपके गलत दिए गए, दोनों यहाँ पर गलत है ना, ना तो ए होगा ना ही बी होगा। क्वेश्चन इसी वर्ष एग्जाम में पूछा गया है। और यहाँ पर आगे बात की गई है कृषि के विकास की। कृषि का विकास कैसे हुआ है? कृषि का विकास दोस्तों, बढ़ती हुई जनसंख्या, जब जनसंख्या बढ़ती है तो उनको खाने के लिए कुछ चाहिए होता है, इसलिए कृषि का भी विकास अधिक तेज गति से होने लगा है, है ना। फसलों की संख्या बढ़ाकर, सिंचाई की सुविधाओं में सुधार करके उर्वरकों और उपज देने वाले बीजों का प्रयोग किया जाने लगा। कृषि का मशीनीकरण भी हुआ है ना, मशीनों का इस्तेमाल किया जाने लगा। कृषि के विकास का चरम लक्ष्य खाद्य सुरक्षा को बढ़ा बढ़ाना है, है ना। आगे यहाँ पर क्या बताया गया है, कृषि का विकास विश्व के विभिन्न भागों के विभिन्न गतियों से हुआ है। अधिक जनसंख्या वाले देश, विकासशील देश अधिकतर गहन कृषि करते हैं। विकासशील देश क्या करते हैं? विकासशील जो देश हैं वो अधिकतर गहन कृषि करते हैं, जहाँ छोटी जोतों पर सामान्यतः जीविकोपार्जन के लिए फसलें उगाई जाती हैं अपने जीवन यापन के लिए। बड़ी जोतों वाणिज्यिक कृषि के लिए अधिक उपयुक्त होती हैं, जैसे संयुक्त राज्य अमेरिका, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया, है ना। तो इतना ही इस तो इस चैप्टर में आपके लिए महत्वपूर्ण था, जितना मैंने आपको यहाँ पर बता दिया। और यहाँ पर कुछ भी महत्वपूर्ण चीज़ें नहीं है। यहाँ पर ये आपकी एक कहानी टाइप की दी गई है जो कि एग्जाम में नहीं पूछी जाएगी, है ना। जितना मैंने आपको कराया है, यहाँ के कुछ लास्ट वाले क्वेश्चन भी इस टॉपिक के आपको कराता हूँ, जो कि एग्जाम में शायद पूछ लिए जाते हैं कभी कभार। उद्यान कृषि का अर्थ क्या होता है? फलों व सब्जियों को उगाना उद्यान कृषि कहलाता है। क्या कहलाता है? उद्यान कृषि, जिसको हार्टिकल्चर बोलते हैं। क्या बोलते हैं? हार्टिकल्चर बोलते हैं। सुनहरा रेशा किसको बोलते हैं? पटसन को बोलते हैं। किसको बोलते हैं? पटसन को बोलते हैं। काफ़ी का प्रमुख उत्पादक क्या है? ब्राजील काफ़ी का प्रमुख उत्पादक देश माना जाता है। एक बार मैं आप लोगों को सारे के सारे क्वेश्चन यहाँ पर फटाक से करा देता हूँ तीव्र गति से। पहला क्वेश्चन यहाँ पर आपसे साथ सही सुमेलित वाला, यहाँ पर दोनों ही सुमेलित नहीं है, इसलिए करेक्ट आंसर यहाँ पर फोर विकल्प इस क्वेश्चन का होगा। क्यों? यहाँ पर आप देखिएगा, काफ़ी को उगाने के लिए कैसी जलवायु चाहिए? गर्म चाहिए जलवायु, और वर्षा भी ठीक ठाक होती हो, यानी कि वर्षा भी होती हो तो ऐसी जलवायु चाहिए। चाय को उगाने के लिए ठंडी चाहिए, चाय को उगाने के लिए ठंडी चाहिए और उच्च वर्षा यहाँ पर इसको चाहिए। विकल्प में आपका यहाँ पर गर्म दिया गया, इसलिए गलत है। गर्म की जगह ठंडा होना चाहिए, यहाँ पर ठंडा होने की जगह गर्म होना चाहिए, तब सही था, इसलिए इसका आंसर ना तो ए ना तो बी। आगे क्वेश्चन क्या है यहाँ पर? आगे क्वेश्चन है, स्थानांतरण कृषि को मिल्पा बोलते हैं मैक्सिको में और अमेरिका में। यूएसए में क्या बोलते हैं? अमेरिका में इसको मिल्पा बोलते हैं। भारत में झूमिंग बोलते हैं, भारत में झूमिंग बोलते हैं, क्या बोलते हैं? झूमिंग बोलते हैं। मलेशिया में क्या बोलते हैं? लादांग बोलते हैं। ब्राजील में इसको रोका के नाम से जानते हैं। चलिए आगे बात करेंगे।
आगे क्या है, मिल्पा रोका किसके यहाँ पर विभिन्न नाम है? तो ये स्थानांतरित कृषि के विभिन्न नाम है जो कि भारत के उत्तर पूर्वी क्षेत्रों में प्रचलित है। आगे क्या है, आगे है द्राक्षा कृषि यानी कि बीटी कल्चर। बीटी कल्चर बोलते हैं अंगूर की खेती को। रेशम के कीटों का व्यापारिक जो पालन किया जाता है उसको सेरीकल्चर बोलते हैं, है ना। सब्जियों और फल फूलों को उगाने वालों को हार्टिकल्चर बोलते हैं, मैंने आपको बता ही दिया था। तालाबों और तालाबों में जो मछलियों का पालन किया जाता है उसको पीएससी कल्चर बोलते हैं। क्या बोलते हैं? पीसी कल्चर के नाम से इसको जानते हैं। ये सारी जानकारी मैंने आपको बता दी। करेक्ट आंसर यहाँ पर अंगूर की खेती होगा जिसको बीटी कल्चर बोलते हैं। चलिए आगे यहाँ पर बात करेंगे। यहाँ पर है तालाब में मछली के प्रजनन, तो क्या कहलाता है? पीसी कल्चर कहलाता है ना। हार्टिकल्चर में सब्जी फल फूल आएंगे, बीटी कल्चर में अंगूर आएगा, सेरीकल्चर में रेशम आएगा। करेक्ट आंसर यहाँ पर पीसी कल्चर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन यहाँ पर क्या है, गेहूं की फसल के संदर्भ में, ये मैंने आपको कराया नहीं था क्वेश्चन, ठीक है, अब आपको यहाँ पर कराता हूँ। इसे सुनहरा रेशा कहते हैं। गेहूं को थोड़ी ना सुनहरा रेशा कहते हैं, सुनहरा रेशा कहते कहते हैं पटसन को। किसको? पटसन को कहते हैं। तो पहला ही यहाँ पर गलत है। ए जिन जिन में है वो यहाँ से आप इसको हटा दो, है ना, ये भी यहाँ से हटेगा, पहला भी यहाँ से हटेगा। इससे वर्धन काल में मध्यम तापमान व वर्षा की आवश्यकता होती है, ये बात करेक्ट यहाँ पर कही गई है। कैसी बात कही गई? करेक्ट कही गई। इसमें आपका बी नहीं है, ये भी गलत होगा। करेक्ट आंसर बी और डी, बी और डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। काली मृदा में अच्छा काली मृदा में क्या उगता है? काली मृदा में तो आपका कपास अच्छा उगता है, ना कि गेहूं अच्छा उगता है। गेहूं उगाने के लिए जलोढ़ मिट्टी चाहिए। कैसी मिट्टी? जलोढ़ मिट्टी चाहिए। यह शीत ऋतु में उगाया जाता है और गर्मी में इसको काट लिया जाता है, है ना। ये सारी चीज़ें मैंने आपको यहाँ पर बता दी, इसलिए करेक्ट आंसर यहाँ पर फोर विकल्प होगा। आगे क्या है क्वेश्चन, आगे है यहाँ पर एक ही फसल को बार बार उगाने और बहुत अधिक रसायनों का उपयोग करने से मिट्टी कैसी होती है? मिट्टी आपकी होती है बंजर। बार बार उसमें आप रसायन का इस्तेमाल करोगे ना तो भूमि आपकी बंजर हो जाएगी। आगे क्या है, भारत के किस क्षेत्र में स्थानांतरण खेती करने की प्रथा है? तो उत्तर पूर्वी क्षेत्र में, जिसको वहां पर झूमिंग बोलते हैं। क्या बोलते हैं? झूमिंग बोलते हैं उत्तर पूर्वी क्षेत्र में। आगे यहाँ पर है विश्व के क्रियाकलाप उन्हीं प्रदेश में संकेंद्रित हैं जहां पर फसल उगाने के कारक विद्यमान है। कृषि के अंतर्गत दोस्तों डेयरी, कुक्कुट ये सब कुछ आता है, ये मैंने आपको बताया था। दोनों यहाँ पर करेक्ट आंसर इस क्वेश्चन के हो जाएंगे। चलिए आगे यहाँ पर बात करते हैं क्वेश्चन की। यहाँ पर क्या है, स्थानांतरित कृषि और घुमंतू पशुचारण किसके उदाहरण हैं, है ना। ये किसके उदाहरण हैं? ये आपके उदाहरण आते हैं प्राचीन जीवन निर्वाह के उदाहरण आते हैं। मिश्रित में क्या होता है, चारा भी उगाया जाता है और फसल भी उगाई जाती है और पशुओं को भी यहाँ पर पाला जाता है, पशुओं को भी, है ना। तो ये आपकी होती है मिश्रित कृषि। करेक्ट आंसर यहाँ पर होगा प्राचीन वाली खेती। आगे क्या है, झूम कृषि है। झूम कृषि कैसी है? काट तथा दहन कृषि है। काट तथा दहन कृषि को झूम खेती बोलते हैं। इसमें पेड़ पौधों को काट कर जला दिया जाता है। जली हुई राख, जो जली हुई राख बचती है ना, वो उर्वरक का काम करती है। आगे क्या है क्वेश्चन, आगे यहाँ पर है कृषि के विषय में कौन सा कथन सही है? लोग पूरे वर्ष अपनी भूमि या दूसरों की भूमि पर काम करते हैं, ये तो बात सही है। गांव में स्त्री पुरुष दोनों कृषि कार्य करते हैं, स्त्रियां भी करती हैं, पुरुष भी करते हैं, दोनों करते हैं। करेक्ट आंसर दोनों यहाँ पर होगा, ए और बी दोनों। चलिए आगे बात करेंगे। आगे क्या है, एक ही प्रकार की खेती जिसमें उच्च उत्पादकता प्राप्त करने के लिए आधुनिक आदानों यानी कि मशीनों का इस्तेमाल किया जाता है, है ना, बड़ी मात्रा में किया जाता है, उसको बोलते हैं वाणिज्यिक कृषि। इसमें उच्च उत्पादकता प्राप्त हो सके इसलिए बड़ी बड़ी मशीनों का इस्तेमाल, पूंजी का इस्तेमाल किया जाता है। स्थानांतरण कृषि जिसको झूम बोलते हैं, इसमें कट काट कर जला दिया जाता है वनस्पतियों को, मैंने आपको बताया भी था। निर्वाह में क्या होता है, परिवार को चलाने के लिए जो खेती की जाती है उसको निर्वाह कृषि के नाम से ही जानते हैं। करेक्ट आंसर आपका होगा यहाँ पर वाणिज्यिक कृषि। चलिए आगे बात करेंगे। आगे क्या है क्वेश्चन, आगे यहाँ पर है कृषि के प्रकार पर निम्नलिखित वक्तव्यों पर विचार कीजिएगा। निम्न स्तरीय तकनीकी का प्रयोग मिश्रित कृषि में होता है। बिल्कुल बिल्कुल कैसा कहा गया है, बिल्कुल गलत कहा गया है। निम्न स्तर नहीं होता बल्कि उच्च प्रौद्योगिकी का इस्तेमाल होता है इसमें बेहतरीन ढंग से, ये गलत बात है। झूम कृषि जो होती है ये जीवन निर्वाह हेतु की जाने वाली एक कृषि का पुरातन प्रकार है, है ना। ये भी पुरातन प्रकार है, प्राचीन काल का प्रकार है, क्योंकि इसमें लोग क्या करते हैं, पेड़ पौधों को जला देते हैं ना। इस प्रकार खेती की जाती है समय समय स्थान स्थान को बदल बदल कर। झूम कृषि को कर्तन दहन बोलते हैं। कर्तन का मतलब होता है काटना, दहन का मतलब होता है जलाना। बिल्कुल सही बात है। तो करेक्ट आंसर यहाँ पर क्या होंगे, बी, बी होगा और सी होगा, बी होगा और सी होगा, बी सी यहाँ पर करेक्ट आंसर इस क्वेश्चन का आपका हो जाएगा। चलिए आगे बात करेंगे। आगे क्या है, निम्न कथनों ए बी सी और डी पर गहन कृषि के संदर्भ में विचार कीजिएगा। किस पर? गहन कृषि पर। यह सघन जनसंख्या वाले क्षेत्रों में प्रचलित है, जहां पर जनसंख्या अधिक पाई जाती है वहां पर गहन कृषि की जाती है। ये बात मैंने आपको बताई थी, करेक्ट होगी। इसमें विस्तृत कृषि क्षेत्र और ज़्यादा पूंजी का उपयोग होता है, है ना। क्या ज़्यादा पूंजी का यहाँ पर उपयोग होता है? नहीं तो, नहीं तो इसमें नहीं होता है ज़्यादा पूंजी का उपयोग। ज़्यादा पूंजी का उपयोग तो वाणिज्यिक वाली में होता है। किसमें? वाणिज्यिक वाली खेती में होता है। ये बात गलत है। तो बी इसमें लगा है, बी आपका यहाँ से कट जाएगा, है ना। और आगे क्या है, वर्ष भर विभिन्न फसलें उगाई जाती हैं, नहीं तो विभिन्न तो नहीं उगाई जाती हैं, एक या दो मुश्किल से उगाई जाती हैं। यह बारी वर्षा वाले क्षेत्र में प्रचलित है, ये बात तो सही है। ए और डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ए डी, थर्ड विकल्प यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा इस क्वेश्चन का। आगे क्या है क्वेश्चन, यहाँ पर आगे बताया गया है खेती का दिया गया विवरण पढ़ें और पहचानो कौन सी खेती है।
एक फसल को काटने के बाद भूमि को कुछ वर्षों के लिए खाली छोड़ दिया जाता है, वहाँ पर कुछ नहीं उगाया जाता है। बांस या खरपतवार उस भूमि पर उगते हैं, उसको बाहर नहीं निकाला जाता है, उन्हें काटकर जला दिया जाता है। राख भूमि को उपजाऊ बनाती है। जब भूमि खेती के लिए तैयार होती है तो हल्के से खोदा जाता है, जुताई नहीं की जाती है, बीज गिराए जाते हैं। तो ये झूम खेती होती है, यानी कि प्राचीन काल वाली खेती है ना, इसको जला दिया जाता है काट कर, वही होती है झूम खेती। मैंने कई बार आपको बताया है। और यहाँ पर इस क्वेश्चन को भी मैंने आपको बीच में करवाया था, है ना। निर्वाह कृषि ये कहाँ पर की जाती है? ये दोस्तों आपकी कहाँ पर की जाती है? मैंने आपको क्या बताया था, ये सेकंड विकल्प मैंने आपको करेक्ट बताया था। यहाँ पर क्या होगा, गहन कृषि जो की जाती है मानसूनी प्रदेश में की जाती है। बागान कृषि को क्या बोलते हैं? रोपड़ कृषि बोलते हैं, जो कि ब्राजील में कॉफी किसका उदाहरण है? कॉफी किसका उदाहरण है? रोपड़ कृषि यानी कि बागान कृषि का उदाहरण है। जैसे चाय, कॉफी, कहवा, कोकोआ, रबड़, केला, अनानास, ये कैसे उदाहरण है? ये सारे के सारे रोपड़ कृषि के ही उदाहरण होते हैं। आगे आगे यहाँ पर क्या है दोस्तों? आगे यहाँ पर है आपका स्थानांतरित कृषि। जो स्थानांतरित कृषि होती है ना, ये किन क्षेत्र में की जाती है? स्थानांतरित कृषि आपके ये की जाती है उष्णकटिबंधीय अफ्रीका वाले क्षेत्र में। वाणिज्यिक अनाज वाली जो खेती होती है ना, ये की जाती है कहाँ पर? शीतोष्ण घास के मैदान में। करेक्ट आंसर यहाँ पर सेकंड विकल्प होगा। चलिए सबसे लास्ट क्वेश्चन की यहाँ पर बात करते हैं। कृषि के अतिरिक्त इनमें से कौन गैर कृषि कार्य करते हैं? गैर कृषि कार्य करते हैं, गैर कृषि में, ठीक है ना। कृषि मजदूर भी गैर कृषि में आता है, किसान है ना, छोटे किसान हो चाहे बड़े किसान, ये भी गैर कृषि कार्य भी करते हैं, जैसे डेयरी चलाना, पशुओं को पालना है ना, मत्स्य पालन, ये सारे के सारे गैर कृषि में ही आते हैं। इस यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा, तीनों यहाँ पर करेक्ट आंसर आपके हो जाएंगे, फोर विकल्प करेक्ट आंसर होगा। दोस्तों वीडियो आप लोगों के लिए यहीं तक थी। इस वीडियो को शेयर करना मत भूलिएगा अपने पाँच से छः दोस्तों के साथ। वीडियो में कमेंट बॉक्स में बताइएगा आपको कैसी लगी, अगली वीडियो आपको किस टॉपिक पे चाहिए वो भी कमेंट में आप लोग बता देना। और नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं दूसरी वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।